ओम नमेशिवाय, ओम नमेशिवाय, दोस्तों आप सभी का आपके अपने चैनल में बहुत स्वागत है और आपके बहुत आभार है आपके घर में काला जादू किसी ने करवा रखा है या नहीं करवा रखा है उसके क्या संकेत है अगर काला जादू करवा रखा है तो हमारे घर में हमें कौन से संकेत मिल रहा है जो कि काला जादू करवा रखा है दूसरी बात है कि अगर किसी ने करवा रखा है तो हमें क्या करना चाहिए इस काला जादू से बाहराने के लिए और पहली बात तो बहुत से लोग इस विशे पर मानते ही नहीं कि काला जदू होता है नहीं होता है यह सभी जितने भी प्रश्ण है आपके यह सभी इस पूरे धाई मिनिट के वीडियो में किलियर हो जाएंगे वीडियो को पूरा देखना चीजों को बहुत बारी किसे समझना ताकि आपको बहुत से चीजे समझ आजाए और आप इस परिशानी से भार आजाए अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल से आप नहीं जुड़े है तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए अगर जीवन में कोई तकविफ फरिशानी कोई टना और इपर्शन या कोई प्रश्न जो आपको वर्तमान में परिशान कर रहे हैं वहिष लेकर तो इस्क्रीन पर नमबर चली रहा हैं वाट्सप पर अपॉर्ट मेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं उसकाफ उसकाष क하면 दूसक आपके दरसना आपको बार-बार सपने में हो रहे हैं, जैसे बहुत से जातकों को नेगेटिव सपने आते हैं, बहुत ही नेगेटिव, खुद को नुकसान पहुचाते हुए, या खुद के घर को नुकसान पहुचाते हुए, या किसी अपने को आप नुकसान पहुचाते हु और उस दो गुना तरीके से चले जाती है, बार-बार कर्ज बढ़ जाना, और हम बहुत नेगेटिव, बहुत नेगेटिव, और बहुत नेगेटिव हो जाते हैं, ऐसा आम तोर पर सब के साथ होता है, और ये चीज एक सामननी कौमन है, जो सब के साथ दिखाए देती है, अग दूसरा अपने घर में बजरंग बार्ण हनमान चलिसा का रोज सुबह और शाम पाठ करना शुरू करें, अगर अब बजरंग बार्ण हनमान चलिसा पड़ेंगे तो बहुत फाइदा होगा, और सबसे महत्मूने गीता का अध्यन करें, गीता का पाठ करें, इससे आपको सा दिन में फाइदा हो जाएगा, ओम नमस्षिवाए